इस वीडियो में आपको ITI और नॉर्मल जो Class 12 होती है यानी कि Intermediate, ओके, Intermediate या इंटर Class 12 Board की आपको एग्जाम होती है, इस दोनों में से आपको क्या चूज़ करना चाहिए। कितने ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो कि class 10th करने के बाद वो कंपटीशन की भी तैयारी करने लगते हैं, यानी कि ये ITI या पॉलिटेक्निक की, या फिर वो नॉर्मल Class 12 की भी पढ़ाई करने लगते हैं ताकि बाद में वो जेईई मेंस दे सके या फिर बीटेक कर सकें। तो इस दोनों में से आपको कौन सा चूज़ करना चाहिए, इस वीडियो में आपको सारी जानकारी दूंगा। तो वीडियो को एकदम अंत तक देखिएगा और एकदम स्किप मत कीजिएगा। चैनल को अभी सब्सक्राइब कर ले क्योंकि यहाँ पे यूजफुल कंटेंट आपको मिलती रहेगी। तो चलिए वीडियो की तरफ शुरू करते हैं। इस वीडियो में मैं आपकी जो ये Intermediate और ITI इन दोनों में से कौन करना चाहिए, ये 10 पॉइंट्स मैंने चूज़ किए हैं। वो 10 पॉइंट्स का मैं समरी बता देता हूँ कि जो कि मैं वीडियो में पूरे आगे आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ। जो फर्स्ट पॉइंट होगी technical versus non technical, second point होगी आपकी जॉब अपॉर्चुनिटीज़, थर्ड पॉइंट होगी आपकी सैलरी जो कि ITI या फिर Intermediate करने के बाद, उसके बाद फोर्थ होगी कि कंपटीशन लेवल किस में ज़्यादा है, वहीं फिफ्थ कि आपको गुड ट्रेड अगर मिलता है या फिर लेस ख़राब ट्रेड मिलता है, सिक्स्थ कि बीटेक डिग्री आपको करनी है या नहीं करनी है, सेवेंथ कि जॉब या फिर आपको फर्दर स्टडीज़ करनी है, एट्थ कि रिसर्च सेक्टर में अगर आपको जाना है, नाइन्थ कि अगर आपको सोशल स्टेटस चाहिए, और टेंथ कि आपका इंटरेस्ट क्या है। तो ये जो 10 पॉइंट्स मैंने अभी आपको शॉर्ट में बताया, इन्हीं सभी को मैं अभी आगे वीडियो में एक्सप्लेन करने वाला हूँ डिटेल में। तो वीडियो को एकदम स्किप मत करना और एकदम अंत तक देखना, तभी आपको मैक्सिमम बेनिफिट हो पाएगी। तो चलते हैं अपने फर्स्ट पॉइंट की तरफ कि टेक्निकल या फिर नॉन टेक्निकल। तो देखिए, टेक्निकल मतलब होता है कि थोड़ा टेक्नोलॉजी से लगाओ, और टेक्नोलॉजी मतलब कि मैथ साइंस ही होता है। ओके, तो अगर आपको टेक्निकल चीज़ में जाना है, ऐसे दुनिया जो है वो दिन प्रतिदिन टेक्नोलॉजिकल होते जा रही है और आपको उस टेक्नोलॉजी के साथ नहीं आप कोप अप कर पाओगे तो कहीं ना कहीं आप उस रेस में पीछे रह जाओगे। तो ये टोटली आप पे डिपेंड करती है कि आपको टेक्निकल चीज़ों से लगाव है या फिर नहीं है। ओके, तो अगर आप टेक्निकल में जाना चाहते हो तो फिर आपको ITI करना चाहिए, या फिर अगर आप नॉन टेक्निकल में जाना चाहते हो तो फिर आप नॉर्मल Intermediate भी कर सकते हो। सेकंड मैं बात करता हूँ जॉब अपॉर्चुनिटीज़ की। तो देखिए, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ की अगर मैं बात करूँ तो ITI की बहुत ज़्यादा जॉब जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हैं। वहीं Class 12 के एक मैं छोटी सी अपनी इंसिडेंट शेयर करना चाहता हूँ कि मेरे भा, मेरे भैया जो हैं अभी वो एस एस सॉरी रेलवे में हैं, और रेलवे में ए एल पी टेक्नीशियन में जो कट ऑफ थी, ओके, जो कट ऑफ थी, मेरे भैया चूँकि Class 12 से थे तो जो रेलवे की कट ऑफ थी वो Class 12 में अगर नॉर्मल आप Intermediate के बेसिस पे बात करो तो वो अराउंड 89 गई थी, ओके, 89 फॉर जनरल कैटेगरी। और वहीं अगर मैं बात करूं कि ITI के स्टूडेंट्स की तो वो 67 गई थी। तो you can think कि कितना बहुत वास्ट डिफरेंस हो जा रहा है अगर आप एक टेक्निकल डिग्री ले ले रहे हो या फिर आपके पास नॉन टेक्निकल डिग्री है तो। तो टेक्निकल डिग्री की कहीं ना कहीं डिमांड बहुत ज़्यादा है और जॉब अपॉर्चुनिटीज़ भी बहुत ज़्यादा होती हैं। ओके, अब मैं आता हूँ थर्ड पॉइंट पे, सैलरी पे। तो देखिए, सैलरी टेक्निकल डिग्री में ही ज़्यादा मिलती है नॉन टेक्निकल के मुकाबले। ओके, सैलरी आपको जो है वो टेक्निकल में ज़्यादा मिलेगी नॉन टेक्निकल के मुकाबले। यानी कि अगर आप टेंथ क्लास के बाद ITI करते हो और उसके बाद अगर आप जॉब लेने जाते हो तो जाहिर सी बात है कि टेक्निकल डिग्री है तो उसमें प्रमोशन भी थोड़ा जल्दी होता है, तो इस वजह से आपकी इसमें सैलरी भी ज़्यादा होती है। वहीं अगर मैं बात करता हूँ कंपटीशन लेवल की, तो कंपटीशन लेवल जो है वो नॉन टेक्निकल में बहुत ज़्यादा है और टेक्निकल फील्ड में कंपैरेटिवली कम है। ओके, इस बात को ध्यान से समझना कि नॉन टेक्निकल फील्ड में कंपटीशन ज़्यादा है और टेक्निकल फील्ड में कंपटीशन कम है। यानी कि अगर आप नॉर्मल Intermediate करते हो तो फिर आपको बहुत वास्ट कंपटीशन फेस करना पड़ेगा। मैं एक छोटा सा उदाहरण लेना चाहूँगा कि अगर आप एसएससी का फॉर्म भरते हो तो उसमें नॉर्मल सीएचएसएल के लिए कंपटीशन अराउंड 20 लाख के आसपास जाती है। हर साल स्टूडेंट्स अपीयर होते हैं सिर्फ 5000 वैकेंसीज़ के लिए। लेकिन वहीं अगर आप बात करते हैं नॉन टेक्निकल डिग्रीज़ की, नॉन टेक्निकल बेसिस पे जॉब्स पे, तो यहाँ पे उतनी ज़्यादा कंपटीशन नहीं होती है, कंपैरेटिवली बहुत लेस होती है। तो इस वजह से यहाँ पे आपका एक अपर हैंड होगा कि अगर आप टेक्निकल डिग्री जैसे ITI करते हो तो फिर आपके, आपके पास जॉब अपॉर्चुनिटीज़ अच्छी खासी रहेंगी। उसके बाद मैं बात करता हूँ कि ट्रेड की। अगर सभी बच्चे की रैंक तो अच्छी आती नहीं है, कुछ बच्चों की ख़राब भी आती है, लेकिन अगर आपको अच्छा ट्रेड मिल रहा है या फिर ख़राब ट्रेड मिल रहा है, जैसे जो टॉप ट्रेड हो गई इलेक्ट्रिशियन, फी-, फिटर, ये सब हो गई ITI की, तो ये सब टॉप ट्रेड है। लेकिन वहीं अगर कुछ लोअर ट्रेड में अगर आप चले जाते हो तो वहाँ पे अपॉर्चुनिटी, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ कम है। तो कंपेरेटिवली यहाँ पे मैं आपको बोलना चाहूँगा कि अगर आपको अच्छी ट्रेड मिल रही हो तभी आप ITI करें। अच्छी ट्रेड अगर आप, से आपको नहीं मिल रही है तो ITI का उतना ज़्यादा फ़ायदा नहीं मिल पाएगा जितना कि आप सोच रहे होगे। ओके, मीन्स इलेक्ट्रीशियन, फिटर दो या फिर एक हार्डली दो तीन मैकेनिकल और कंप्यूटर, ये सभी तक ही अगर आपको मिलती है तभी आप जाएँ, नहीं तो फिर बाद में ज़्यादा जो ट्रेड जो लोअर, बहुत लोअर ट्रेड में आ जाती है, वहाँ से आपको जॉब अपॉर्चुनिटीज़ बहुत कम हो जाती है। ओके, तो उसके बाद मैं अब चलता हूँ जो नेक्स्ट पॉइंट है कि बीटेक डिग्री की ओर। अगर आपको बीटेक करना है तो फिर ITI आपके लिए बहुत ही लंबा रास्ता हो जाएगा। बीटेक डिग्री डायरेक्ट ITI के आप, बाद आप नहीं कर सकते हो, लेकिन ट्वेल्थ के बाद आप डायरेक्ट बीटेक कर सकते हो। मीन्स अगर आप बीटेक करना चाहते हो तो फिर पहले आपको ITI करनी होगी, फिर डिप्लोमा करना होगा और फिर डिप्लोमा के बाद आपको बीटेक करना होगा। मीन्स फाइव ईयर आपको पढ़ना होगा, उसके बाद आप बीटेक कर पाओगे। लेकिन वहीं अगर आप मैं बात करता हूँ कि नॉर्मल Intermediate करते हो तो फिर लगातार दो साल के बाद आप जेईई मेंस दे सकते हो या फिर स्टेट जेईई मेंस के बेसिस पे स्टेट इंजीनियरिंग मेंस में भी नाम लिखवा सकते हो। तो बीटेक डिग्री अगर आपको करनी है, मीन्स इंजीनियर अगर आपको बनना है, तो फिर आपके लिए normal intermediate is much much useful than your ITI. उसके बाद मैं अगर बात करूं कि जॉब या फिर फर्दर स्टडीज़, अगर आप आगे जाके पढ़ाई करना चाहते हो तो फिर आपके लिए नॉर्मल इंटर बहुत ज़्यादा सही होगा, Intermediate बहुत सही होगा। लेकिन अगर आप आगे जाके स्टडीज़ नहीं करना चाहते, आप आगे जाके जो है वो जॉब करना चाहते हो, तो उस नज़रिए से मैं बात करूं तो उस नज़रिए से आपके लिए ITI ज़्यादा सही है, क्योंकि यहाँ पे आपको सैलरी अच्छी खासी मिलती है और फिर बाद में आपको उतना पढ़ना भी नहीं पड़ता है, क्योंकि फिर जॉब में आपको टेक्निकल वर्क में ही आपको कर दिया, रख दिया जाता है। ओके, तो जॉब अपॉर्चुनिटीज़ के लिहाज से मैं बात करूँ तो ITI बहुत सही है, लेकिन अगर फर्दर स्टडीज़ आप करना चाहते हैं Intermediate ज़्यादा सही है। ओके, वहीं मैं अगर बात करता हूँ रिसर्च सेक्टर की, ओके, अगर आपकी, आपका इंटरेस्ट रिसर्च सेक्टर में है तो रिसर्च सेक्टर में आपकी बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटी जो है वो Intermediate में होती है। अगर आप आगे चलकर साइंटिफिक साइंटिस्ट के सेक्टर में जाना चाहते हो, मीन्स रिसर्च में अगर आपका लगाव है, तो फिर आप ITI कतई ना करें। ओके, उस केस में आपके लिए नॉर्मल Intermediate ही बहुत ज़्यादा अच्छा सिद्ध होगा, क्योंकि उसके बाद आपको फिर बीएससी करनी होगी, बीएससी के बाद एमएससी और फिर उसके बाद आपको अपना रिसर्च में करियर अपनाना होगा। तो उस केस में ITI आपके लिए एक पैर पे, अपने पैर पे कुल्हाड़ी जैसी बात हो जाती है। उसके बाद वहीं अगर मैं बात करता हूँ सोशल स्टेटस की, मीन्स समाज में ज़्यादा इज्जत किसमें मिलती है, तो देखिए अगर आप पैसे कमाने लगते हो तो फिर आप कुछ भी करके मीन्स थोड़ा थोड़ी कहीं भी पढ़ाई करके करते हो तो फिर इज्जत ज़्यादा मिलती है। लेकिन अगर आप ITI करते हो, ओके, तो यहाँ पर जॉब अपॉर्चुनिटीज़ आपको जल्दी मिलती है और ज़्यादा मिलती है, तो इस वजह से सोशल स्टेटस कहीं ना कहीं ITI वालों को, ITI वालों का ज़्यादा रहता है नॉर्मल Intermediate वालों के कंपैरिजन में। वहीं मैं अगर टेंथ पॉइंट की बात करूँ कि आपका इंटरेस्ट क्या है, फाइनली कहते हैं सुनो सबकी करो अपनी, मीन्स ये जो मैंने आपको ऊपर की नौ पॉइंट्स बताई, ये सभी इस बात पे आप कंसिडर करें, अपना गौर करें और उसके बाद ही अपना फाइनल डिसीजन सोचें। और your interest matters the most, means आपका इंटरेस्ट क्या है, आप टेक्निकल फील्ड में जाना चाहते हो या फिर नॉन टेक्निकल फील्ड में जाना चाहते हो, ये आपको टेक्नोलॉजी से लगाव है या फिर नहीं है, ये सभी बात का ध्यान रख के ही आप ITI या फिर नॉर्मल Intermediate के बारे में सोचें। वैसे अगर मैं सिविल सर्विसेज की बात करूँ, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट जो है वो सिविल सर्विसेज यूपीएससी करना चाहते हैं, आईएएस बनना चाहते हैं, बाद में आईपीएस बनना चाहते हैं, तो उस केस में आपको ITI करने से कोई ऐसा फ़ायदा नहीं है। उस केस में आप नॉर्मल Intermediate करो, उसके बाद ग्रेजुएशन करो, तभी आपको फ़ायदा होगी। ओके, नॉर्मल या फिर Intermediate करो, उसके बाद जेईई मेंस का एग्जाम दो, आप बीटेक करो, आई आई टी में जाओ, एनआईटी में जाओ, वहाँ से इंजीनियरिंग करो, तभी आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा। या फिर आर्ट्स या फिर कॉमर्स से लेके भी आप यूपीएससी के लिए बैठ सकते हो। तो ITI से वहाँ पे एज सच कोई खास फ़ायदा है नहीं। तो अगर आप यूपीएससी की तरफ या फिर सिविल सर्विसेज की तरफ रुझान है आपका, तो फिर ITI आपको नहीं करना चाहिए, आपको Intermediate करना चाहिए, उससे आपको ज़्यादा मैक्सिमम बेनिफिट होगा। ओके, लेकिन at the end of day अगर आपको बस ITI के बेसिस पे ही जॉब लेनी है तो फिर आपको इंटर नॉर्मल Intermediate करने से कोई फ़ायदा है नहीं, आपको ITI he one of the best और सुटेबल ऑप्शन होगा। तो आई होप कि मैंने जो आपको ये टेन पॉइंट्स ली, वो टेन पॉइंट्स बहुत असरदायक लगी होगी। अगर आपको इसमें फिर भी कोई भी डाउट्स आती है तो आप कमेंट बॉक्स में बेझिझक पूछें, और अगर आपको इस जो आपने उम्मीद किया था वो आपको नहीं मिला तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, क्योंकि यहाँ पे अगर ताकि आने वाले वीडियोज़ जो हैं उसमें मैं अमेंड कर अमेंड कर सकूँ और क्वालिटी कंटेंट आपके लिए बना सकूँ। So thanks for watching the video, have an awesome day.